नमस्कार दोस्तों आप सब देख रहे हैं टौब यहाई चैनल मैं आपके साथ लोग का भाई संजीत मारे चुपला दोस्तों जितने भी बिहार द्रोगा की तैयारी करने वाले प्रिषारती है और सभी के लिए वीडियो पहुत की ज़्यदा हेल्फुल होने वाली है दोस्तो अगर आप बारे से 75 में अपना सीट कंफर्म नहीं कर पाया है तो आप सभी के लिए सुनाहरा मौका 2247 पौद आ रहा है बिहार द्रोगा की तो दोस्तों मैं पिछले वीडियो में बताया था कि लगवग 2,000 के असपास में सीट आएगी तो दोस्तों कंफर्म हुआ है कि 2247 स आने वाली है और 100% आने की संभावना है दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि 2247 सीट है कम तक आएगी और इसके लिए हम लोग पर नितिक क्या अपनाना चाहिए दोस्तों वीडियो में आगे बनने से पहले एक छोटा सा रिक्रेस चाहिए प्लीज वीडियो अगर आप वीडियो को स्टार्ट कर दिये देखने के लिए तो पूरा से पूरा जरूत देखे जाए दोस्तों 12-75 जो भी लोग एक्जाम दिये हैं अगर उनका एक से दो नमर से छूटा हुआ है तो दोस्तों मैं बता दू आप जो बूक लिष्ट माला जो बूक लिष्ट अगर आप पहले चूज किये ते और जितना समय दिये ते थोड़ा उस बूक लिष्ट में कुछ एक्ष्टा लगा दीजे और साथी साथ इसमें तुछ टाइम को भी बढ़ा दीजे अगर आप 10 गांटा टेली पढ़ते थे बारे से पच्चातर स्टिक के लिए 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 कि आपका उसमें एक कंफर्म सीट हो जाए अगर नहीं हो पाया पीटी तो दोस्तों आप तोड़ा दो गटा और बढ़ा भीजे आपकी एकजाम हंडेट परसंट बाइस साथ है तालिस में रिजल्ट आएगी पीटी के एकजाम निकल जाने के बाद एक बाद दोस्तों अग पीडेंस लेवल बहुत जड़ा बढ़ जाता है यानि कि हम लोग सोचते हैं कि हम लोग कुछ ना कुछ कर सकते आगे अगर एक बाद बिहार द्रोगा निकाल दिये तो दोस्तों अभी बिहार पुलिस का भी निव वेकंसी आने वाला है उनीस साजार चार सुनातर सीटी आन परवरी को होने वाला है जो लोग भी पचीश परवरी की तयारी में लगे हुए है और अगर मान के जली बैचास पचीश परवरी की तयारी में लगे हुए है तो आप लोग लग जाईएगा और आपकी 100% होनी के संभावना होगी दोस्तों जैसे कि कमेंट बक्स में लिख कर जाईए मैं आप सभी के लिए एक नए बैच लेकर आऊंगा जो भी दारती 22-47 के लिए तैयारी करें विहार द्रोगे की तैयारी करने वाले हैं उन सभी के लिए नए बैच लेकर आ रहा हूं तो दोस्तों प्लीज इस कैनल को सब्स्क्राइब करेंगे और जल्दी अपडेट दूंगा कि कब से बैच आएगा तो दोस्तों पिलाहल अभी का यहीं अपडेट है आप सभी को कैसा लगा हमें कमेंट बक्स में लिख कर दुबते हीगा सब तक लिए टेक केर बाए बाए